नमस्कार दोस्तों, स्वागत थे आपका एक बाए फिर से हमारे शेनल में दोस्तों आज हम आपको बताएंगे मुझफरपुर के पांच सबसे परसिद अस्थानों के बारे में बिहार राज के महत्पुन सोहरों में से एक मुजफफर पुर जिला बिहार राज का एतिहासिक वा सांस्कृतिक जिला है ये शहर उत्री बिहार का एक परमुक्ष सहर है जो अपने लीची के बागों के शमराज के रूप में जाना जाता है जो दुनिया भर के लोगों को अपनी और आकरसित करता है मुझफफर पूर गंड़क नदी के किनारे बसा हुआ मुझफफर पूर का नाम ब्रेटिश आसन के अधीन एक राजस्व अधिकारी मुझफफर खान के नाम पर है मुझफर पूर जिला जो तिरूत विभाजन का एक हिस्सा है और जिले का परसासनिक कुख्याले भी है जिले की मूल निवासी भासा बज्जी का है मुझफर पूर कई खूपशुरत जगों और एतिहासिक मंदिरों का ग्री है यह शहर उन सबी परेतों को के लिए जो अध्यातिमिक और धार्मिक सान्त्वना की तलास में है उनके लिए यादगार जगह है लएनकी मुझफर पूर की यातरा कभी भी की जा सकती है परंतु अक्टूबर से मार्च मुझफरपुर की यातरा करने के लिए सबसे अच्छा महीना माना जाता है वैसे अगर आप चाहें तो कभी भी जा सकते हैं ऐसी कोई परेसानी वाली बात नहीं है अब बात करते हैं यहां के पांच सबसे प्रसिद प्लेसेस के बारे में नमर एक पे लीची के बाग लीची के बाग मुझफरपुर के सबसे पसंदीदा जगों में से एक है मुझफरपुर लीची के लिए पूरी दुनिया भर में प्रसिद है यहां हर साल लाखो टन लीची का उत्पादन होता है जिसमें लीची की मिठास सुगंद दूर दूर तक परसिद्ध है इसलिए इस सहर को स्वीट सीटी के नाम से भी जाना जाता है यही रूची इन लीची के बागों को मुझफर पुर के दरसनिय अस्थल बनाती है मुझफर पुर के लगभग 12 किलोमीटर के दायरे में इस्थित परसिद्ध लीची उद्ध्यान है लीची के बागों को देखने का सबसे अच्छा समय मई से जून का होता है इस समय फसल पके होने के साथ बागों की सुन्दरता भी बढ़ाती है नमबर दो पे बाबा गरीबनात मंदिर यहां मंदिर सहर के सबसे प्रसिद मंदिरों में से सबसे प्रसिद मंदिर है बाबा गरीबनात सहर के लोगों के दिल में इस्थित है यहां भगवान सिब की मुर्ती बाबा गरीबनात के रूप में मंदिर में अस्थापित है यहां के अस्थानिये लोगों द्वारा यह कहा जाता है कि मंदिर का काफी पुराना इतिहास है मानिता के अनुसार इस मंदिर का लगभग 300 साल पुराना इतिहास रहा है और भी कई सारी मान्याता हैं इस मंदिर का देवघर के समान अधर प्राप्त है यहां हर सावन के महीने में लाखों के संख्या में सरधालू चलाविशेक करने आते हैं इस मंदिर को बिहार का देवघर भी कहा जाता है अगर आप इस मंदिर पर डेडिकेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है नमबर तीन पर है जुबा सहनी पार्क जुबा सहनी पार्क सोतंता सिनानी और क्रांती कारी जुबा सहनी के नाम पर बच्चों काया पार्क मुझभफर पूर की मिधनपूरा छेतर में इस्थित है जुबा सहनी पार्क किसी अन्य बच्चों के पार्क की तरह ही है लेकिन हरे भरे पेर, जहारियों और सांत वातावरन के कारण यहां बच्चों, बूढों और परियटकों के लिए यह पसंदिदा पिक्निक स्पोर्ट बन गया है पार्क में लगी लाइटें, रात के समय पार्क को अपनी रोशनी से जगमंगा देती है मुझपरपुर के दरसनी अस्थल में यह पार्क मुख्य मनोरजन अस्थल के रूप में जाना जाता है नमर चार पे, खोधी रामबोस मेमोरियल खोधी रामबोस मेमोरियल एक 18 वर्सिय महान सोतनता सिनानी खोधी रामबोस को समर्पित है खोधी रामबोस की याद में बनाया गया अस्थल मुझपरपुर की सबसे प्रसिद अस्थल है काफी संख्या में लोग यहां घुमने के लिए आते हैं यहां पर आपको सहीद खुदी रामबोस की मूर्ती देखने को मिलती है। खुदी रामबोस मुझफरपुर के सत्र ब्रीटिस नियाधीस किंग्सफोड पर बम फेकने के आरोप में अंग्रेजों दौरा गिरफतार किये गए थे। और फिर उन्हें फासी पर लटकाया गया। जब खुदी रामबोस सहीद हुए थे तब उनकी उम्र 18 वर्थ थी। उनकी सहादत के बाद वे काफी लोग प्रिये हो गये और पूरे देश में देशभक्ति की लहर उमर परी थी। तब से लेकर उनकी अस्थल पे लोग नमन करने आते रहते हैं। इस अस्मार्क को सहीद खुदी रामबोस प्रफल चौकी अस्थान मंदिर। नमर पाँच पे चतरभुज अस्थान मंदिर चतरभुज अस्थान मंदिर मुज़फर hetatakton बारो सौ इस्वी में अस्थापित अतिप्राचीन बाबा चतरभुज अस्थान मंदिर भक्ति वा आस्था का केंद्र है यहां भगवान चत्रबोज यानी स्री हरी विष्णु की भवे प्रतिमा अस्थापित है पूरे उत्तर बिहार के लोग यहां दर्सन के लिए आते हैं यहां मंदिर मुझपर पुर के दर्सनी अस्थल में काफी प्रसिद्ध आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कॉमेंट में लिखकर जरू बताएगा और नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू के जाएगा मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में धन्यवाद दोस्तों